हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं भारतीय संविधान के बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपका पहला सवाल है, संविधान निर्माण में कितने दिन का समय लगा? आपके ऑप्शन है ए दो वर्ष नौ महीने अठारह दिन, बी तीन वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन, सी दो वर्ष ग्यारह महीने नौ दिन, डी दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन। इसका सही जवाब है डी दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन। आपका अगला सवाल है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत कर संविधान निर्माण का कार्य प्रारंभ कब किया गया था? आपके ऑप्शन है ए तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, बी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, सी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, डी ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। इसका सही जवाब है ए तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। आपका अगला सवाल है, संविधान सभा का गठन किस मिशन योजना के अनुसार किया गया था? आपके ऑप्शन है A cabinet mission, B Cripps mission, C mission Indradhanush योजना, डी आजीविका मिशन। इसका सही जवाब है ए कैबिनेट मिशन। आपका अगला सवाल है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति कब चुना गया था? आपके ऑप्शन है ए 9 नवंबर 1946, बी 26 जनवरी 1950, सी 24 जनवरी 1950, डी 11 नवंबर 1946। इसका सही जवाब है बी 26 जनवरी 1950। आपका अगला सवाल है, सबसे लंबा लिखित संविधान कौन से देश का है? आपके ऑप्शन है ए ब्रिटेन, बी रूस, सी अमेरिका, डी भारत।
इसका सही जवाब है डी भारत। आपका अगला सवाल है, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 को किस नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है ए संपूर्ण संविधान, बी प्रारूप समिति संविधान, सी अंबेडकर संविधान, डी मिनी संविधान। इसका सही जवाब है डी मिनी संविधान। आपका अगला सवाल है, संविधान सभा का उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया था? आपके ऑप्शन है A doctor Bhimrao Ambedkar, B H C Mukherjee, C Pandit Jawaharlal Nehru, D Dr Rajendra Prasad. इसका सही जवाब है बी एच सी मुखर्जी। आपका अगला सवाल है, संविधान सभा में मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? आपके ऑप्शन है A Pandit Jawaharlal Nehru, B doctor Bhimrao Ambedkar, C doctor Sachchidanand Sinha, D doctor Rajendra Prasad. इसका सही जवाब है बी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आपका अगला सवाल है, भारत में प्रथम आम चुनाव कब आयोजित किया गया था? आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ बावन, बी उन्नीस सौ तिरपन, सी उन्नीस सौ चौवन, डी उन्नीस सौ इक्यावन। इसका सही जवाब है ए उन्नीस सौ बावन। आपका अगला सवाल है, कौन बम्बई प्रेसिडेंसी से संविधान सभा के लिए चुना गया था? आपके ऑप्शन है A Pandit Jawaharlal Nehru, B doctor Bhimrao Ambedkar, C doctor Sachchidanand Sinha, D doctor Rajendra Prasad. इसका सही जवाब है बी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आपका अगला सवाल है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? आपके ऑप्शन है A Sagar Madhya Pradesh, B Bhopal Madhya Pradesh, C Jabalpur Madhya Pradesh, D Indore Madhya Pradesh.
इसका सही जवाब है डी इंदौर, मध्य प्रदेश। आपका अगला सवाल है, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? आपके ऑप्शन है ए भारत का उच्चतम न्यायालय, बी भारत का संविधान सभा, सी भारत का संसद, डी भारत का उच्च न्यायालय। इसका सही जवाब है ए भारत का उच्चतम न्यायालय। आपका अगला सवाल है, भारतीय संविधान का मसौदा किस दिन पूरा किया गया था? आपके ऑप्शन है ए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, बी 11 दिसंबर 1946, सी 26 नवंबर 1950, डी 9 दिसंबर 1946। इसका सही जवाब है ए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। आपका अगला सवाल है, भारतीय संविधान कौन से सभा द्वारा तैयार किया गया था? आपके ऑप्शन है ए मसौदा समिति द्वारा, बी कैबिनेट मिशन योजना द्वारा, सी भारतीय संसद द्वारा, डी संविधान सभा। इसका सही जवाब है डी संविधान सभा। आपका अगला सवाल है, संविधान सभा के लिए संवैधानिक सलाहकार कौन था? आपके ऑप्शन है A C S Mukherjee, B doctor Rajendra Prasad, C B N Rao, D B R Ambedkar. इसका सही जवाब है C B N Rao. Video पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमें कमेंट करके बताएं और ऐसी ही gk वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।